भारत बायोटेक की को एक्सीन कोरोना वारेस के आलफा और डेल्टा वर्जन पर भी असरकार है अमेरिका के टॉप हेल्थ रिसर्च संस्थान नेशनल इस्टिटूट अफ हेल्थ की स्टडी में ये सामने आया है महामारी के दौर में सुप्रीम कोट ने एक और बड़ा फैसला समयाया है कोट ने बुद्वार को कहा कि कोरोना से मौत होने पर परीजन मौवज़े के हख़दार है सरकार उने इन मौवज़ा दें, मौवज़े की रकम कितनी होगी ये सरकार तै करेगी मोधी सरकार के एक फैसले से आम जनता को राहत मिल सकती है आने वाले दिनों में खाद तेलों के दाम में गिरावट देखी जा सकती है मोधी सरकार ने मंगलवार को कच्छे पाम तेल का आया शुलक खटा कर 10 फीज दिगन्ने का फैसला लिया है गुजरात को आपरेटिव मिल्क मार्केटिंग फैडरेशन के ब्रांड अमूल ने दूद की कीमते बढ़ाने का फैसला किया है कीमतों में 2 रुपए प्रती लीटर का इजाफा होगा नई कीमत कल यानी 1 जुलाई से लागू होगी इसके बाद एक लीटर दूद कीकी मता 42 रुपए हो जाएगी पहले ये 46 रुपए थी बुदवार को ही केंदरी कैबिनेट की बैठक में देश के सूला राज्यों में भारत नेट के लिए इस मुटभेड में सुरक्षबलों द्वारा दो अतंकियों को मार दिया गया है इसके साथ ही पूरे अलाके की गिराबंदी कर दी गई है और तलाशय अभ्यान को तेज़ कर दिया गया है गाजीपुर बॉर्डर पर किसानों और भारती जन्यता पार्टी के कारिकरताओं के बीज भढ़न्त हो गई बताया जा रहा है कि बीजेपी कारिकरता नवन्युक्त प्रदेश मंत्री अमित वालमी की के स्वागत करने वहां पहुँचे थे स्वागत के चलते वे ढोल बजा का नारे भी लगा रहे थे उसी दौरान बवार शूरू हो गया घरेलु शेरवाजार वदवार को मजबूती के साथ खुले लेकिन उसने अपनी बड़त को दुपहरवाज सत्र में पूरा खो दिया करवार बंध होने पर बियसी का 30 शेरुवाला सैंसेक्स दिन के उच्चिता मिस्तर से लगबग 400 पॉइंट नीचर रहा सैंसेक्स 67 पॉइंट की कमजूरी के साथ 5483 पॉइंट पर बंध हुआ भारती क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने केंदर सरकार को खेल रतन के लिए 2 और अरजुन पुरुसकार के लिए 3 खिलाडियों के नाम बेजे हैं खेल रतन के लिए BCCI ने आर अश्मिन और भारती महिला टीम की कप्तान मिताली राज के नाम बेजे हैं वहीं अर्जुन पुरुसकारों के लिए शिकरधवन, टीम इंडिया के ओपनर के ल राहूल और तेज के इंद्वाज जस्प्रीद बुम्रहा के नाम केंदर सरकार को भेजे हैं जलवायू परिवर्तन के असर से मई की तरह जून महा में भी औसत तापमान में तो गिरावट आई है पर उमस भरी गर्मी ने बेचा इन कर रहा है जून महा में आमतोर पर अधिक्तम तापमान 44 से 45 डिगरी सेलसियस रहता है जबकि इस बार अभी तक सिर्फ दो दिन अधिक्तम पारा 40 डिगरी सेलसियस थैप कहुचा है हाला कि मौसम विज्ञानिक बारिश के लिहास से से अच्छा मान रहे है ऐसी उमस भरी गर्मी अच्छी बारिश का संकेत दे रही है